कहानियों की इस दुनिया में मैं आप सभी मित्रों का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए manisha kulshreshth की एक कहानी kurjaan लेकर आई हूँ, जो कि विचक्राफ्ट यानी डायन विधा पर आधारित है। आइए कहानी प्रारंभ करते हैं। kurjaan। यह देखना डॉक्टर, तुम्हारे इस मेडिकल जर्नल में क्या लिखा है। यह कहते हैं कि शरीर की हर एक कोशिका में स्मृतियाँ जमा रहती हैं। ये तथ्य तब सामने आया जब अमेरिका में एक लड़की के शरीर में ऐसे व्यक्ति का गुर्दा ट्रांसप्लांट किया गया जिसका कत्ल हुआ था, तो उसे अपने उसी तरह कत्ल होने के सपने आने लगे थे जिस तरह उसके मृत डोनर को मारा गया था। अब इसे क्या कहोगे तुम? वह मेरे क्लिनिक में आता और इसी किस्म की हैरत अंगेज़ चीज़ें पढ़ने और सुनाने में दिलचस्पी दिखाता था। मेरा यह चिर कुमार मरीज एक सेवानिवृत्त शिक्षाविद था। अपनी नौकरी के दिनों के किस्से सुनाया करता था। रेगिस्तानी इलाकों, आसाम के अंदरूनी हिस्सों, गुजरात के कच्ची क्षेत्र और हर उस जगह के किस्से जहाँ जहाँ वह पदस्थ रहा था। एक शिक्षाविद होने के नाते जाने कितनी परियोजनाओं में उसने काम किया था। अपने अंतिम दिनों में वह मुझसे विचक्राफ्ट यानी डायन विधा पर बहुत सी बातें करने लगा था। उन दिनों उसने एक अनोखी घटना का और रेगिस्तान इलाके की एक खूबसूरत डायन का जिक्र मुझसे किया था। वह कहती थी, डॉक्टर, जब उसकी माँ अपने ऊपर किसी की आत्मा को बुलाया करती थी तो उसके बाद दिनों दिन निढाल पड़ी रहा करती थी। उसके शरीर में ऐसे पस्ती छा जाती थी कि जैसे वह महीनों बीमार रह चुकी हो। इसे तुम अपने मेडिकल की भाषा में क्या कहोगे? उसका यूँ हर बात के विश्लेषण में मेरी मेडिकल की भाषा से दरियाफ्त किया जाना कभी-कभी मुझे खिजा देता। उसके अनोखी कहानियों को सुनने सुनाने के शौक़ के चलते मैं अक्सर उससे कहा करता था कि तुम लिखना क्यों नहीं शुरू करते। वह हमेशा यह कहकर टाल देता कि यार इतना धीरज किसमें है। फिर भी मेरे बहुत कहने पर उसने रेगिस्तानी डायन की कहानी को कलमबद्ध भी किया था। मैं उसे आपके सामने रख रहा हूँ। ये रही वो फाइल, ये रहे उसके हाथ के लिखे। डायन, वो भी हाड़ मांस की, जीती जागती सांस लेती, जवान खूबसूरत। मेरी याददाश्त यूं अचानक क्षीण पड़ जाए ऐसा तो कभी नहीं हुआ। मैं रोज़ से रोज़ दोपहर घर आता हूँ, खाना खाता हूँ, कुछ देर आराम करके स्कूल लौट जाता हूँ। इसी अंतराल के दौरान कल मैं हवेली के फाटक में घुसा ही था कि पीछे पीछे वह घुस आई। एक युवा औरत, लंबी सतर देह वाली, लंबा चेहरा, ऊंची उठी गालों की हड्डियां, झुलसकर गोरी से तांबई हुआई रंगत, उसके चेहरे पर दो बड़ी हरी नीली आंखें यूं लग रही थीं जैसे मीलों फैले रेगिस्तान में पास पास सटे दो शीतल सरोवर हों। फटे हुए जामुनी ओढ़ने से बिखरे हुए भूरे घुंघराले बाल बाहर झांक रहे थे। उसने कुर्ती और घेरदार काला लहंगा पहना था। गले में चिरमी के मनकों की मालाएं, कुल मिलाकर गौर करने लायक वजूद। मैंने सोचा होगी कोई मकान मालकिन से मिलने आई होगी। मैं जल्दी से अंधेरी घुमावदार सीढ़ियां चढ़ने लगा। वह भी मेरे पीछे लपक कर चढ़ी। सीढ़ियों में दुबके दो चमगादड़ फड़फड़ाए। दालान पार करके मैं अपने कमरे का ताला खोलने लगा। वह वहीं सीढ़ियों के बाहर चुप गुमसुम खड़ी रही। चढ़ते हुए सूरज की धूप कमरे में एकांत पाकर पसर गई थी। मैंने अंदर आकर दरवाज़ा भिड़ा दिया। ढकी हुई थाली उठाई ही थी कि दरवाजे पर अनाड़ी सी दस्तक हुई। मुझे उस अजनबी औरत की इस हरकत पर बहुत हैरानी हुई। मैं खींचकर बोला, कौन है? क्या काम है? मिनमिनाते स्वर में उत्तर मिला, माट साहब, मैं हूँ, कुछ बात करनी थी आपसे। मैं झटके से उठा और दरवाज़ा खोलकर त्योरियां चढ़ाकर बोला, क्या काम है? बस दो घड़ी, मेरी बात सुन लो मास्टर साहब, मेरे बच्चे का दाखिला। स्कूल की बात स्कूल में आकर करना, अभी जाओ। मैंने त्योरियां ढीली नहीं की। स्कूल? वहाँ तो आपका चपरासी कालू अंदर आने नहीं देता है। ऐसा क्यों? तुम कौन हो? नाम क्या है? मैंने आशंका में सवालों की झड़ी लगा दी। बस हूँ एक बदकिस्मत, नाम तो kurjaa है, पर लोग तो। उसकी आवाज़ कांप रही थी। इसी गांव की हो? कहाँ रहती हो? हाँ, अब तो इसी गांव की हूँ। खारी बावड़ी के पीछे मसान घाट से थोड़ा पहले रहती हूँ। ठीक है, कालू को कह दूंगा आने से मना न करे। कल स्कूल आ जाना बच्चे को लेकर। उत्तर में उसने पलकें उठाकर देखा। नीले ठहरे हुए सरोवर झिलमिलाए। रेगिस्तानी भटकावों और प्यास से त्रस्त मैं मानो उन सरोवरों में कूद पड़ा। उसके बाद मुझे कुछ याद नहीं रहा कि मैं किन रास्तों पर आत्मविस्मृत होकर चलता चला गया और सूखी हुई खारी बावड़ी के किनारे असमंजस की स्थिति में खड़ा हुआ कालू को मिला।
वह अजीब से नाम की औरत कुरला अभी आगे आगे ही तो चल रही थी, कहाँ गायब हो गई? मेरी जबान लड़खड़ा गई। कौन kurjaa? वो डाकण, रांड? डाकण यानी कि डायन है वो, कुछ समझे माट साहब? उसने मेरे ठंडे हाथ थपथपाए। मैं संभला। मैं नहीं मानता यह बकवास। सारा गांव जानता है उसे। आप नए हो ना? पागल हुए हो क्या? वह डायन कैसे हो सकती है? एक जीती जागती जवान औरत। वह सच में ही पागलों की तरह दांत निपोरने लगा। फिर जोर से एक तरफ थूक कर आस्तीन से उसने अपना मुंह पोंछा और बड़बड़ाने लगा, हेड माट साहब तो बताओ, सारा घर चौपट खुला छोड़ के, खाने की थाली में अधकाया खाया कौर छोड़ के आप स्कूल की जगह इस सूखी बावड़ी की तरफ क्या लेने आए हो? हाँ, याद आया, मैं बता रही थी कि उसके लड़के को स्कूल में दाखिल कराना है। पता नहीं किस बेख्याली में, बेखबरी में मैं यहाँ। बस साहब जी, यही तो वशीकरण था डाकण का। चुप रहो, भूल से भी यह बात मत कहना किसी से। मैं अपनी मर्जी से ही चला आया था। अपनी बेख्याली पर स्कूल में किस्सेबाजी हो यह मैं नहीं चाहता था। मगर यूं याददाश्त अचानक क्षीण पड़ जाए ऐसा तो कभी नहीं हुआ। तो क्या कुछ देर को मैं सम्मोहित हो गया था? हाँ, सुबह से खाली पेट रहने के कारण सर चकरा गया होगा, या फिर क्या यह मोमेंट्री मेमोरी लॉस था? उफ, उसके बाद कल पूरे दिन सिर दुखता ही रहा था। लेकिन आज वह स्कूल क्यों नहीं आई? कालू को तो मैंने आगाह कर भी दिया था। कभी मिली तो पूछूंगा ज़रूर। सारे फर्श और बिस्तर को किरकिरा करके आंधी थम चुकी थी। इसी किरकिराहट के साथ अब जीना सीखना था। सन्निपात के रोगी के से दिन थे वो, जब मेरा इस गांव जीवसर में हेड मास्टरी के लिए चयन हुआ था। घटनाओं के विस्तार में गया तो अवसाद में डूब जाने की संभावना है। बड़ी मुश्किल से संभला हूँ। बस ये जानिए कि लंबी बेरोजगारी के चलते प्रेमिका ने कहीं और शादी कर ली थी। उम्र थी कि बीतती चली जा रही थी। घर में उपस्थित मेरा चेहरा पिता को तनावग्रस्त करता था, माँ को उदास। मैं अपनी परिस्थितियों से उकता कर सुन्न सा कमरे में पड़ा रहता। उसी सुन्न मन स्थिति में संक्षिप्त सा सामान बांध अपने शहर से 340 किलोमीटर की बस यात्रा के बाद 15 किलोमीटर की जीप यात्रा करके इसी सीमावर्ती रेगिस्तानी गांव में चला आया था। यह था थार मरुस्थल का अंदरूनी पिछड़ा हुआ एक ऐसा इलाका जिसकी थाह पाना बहुत कठिन था। यूँ भी पश्चिमी सीमावर्ती इलाकों में मुकम्मल तौर पर बसे गांव कहाँ होते हैं। यहाँ अपने ही सन्नाटों से सिहरती एकाकी हवेलियाँ होती हैं या फिर थोड़ी थोड़ी दूर पर बसी ढाणियाँ होती हैं और होता है दूर तक फैला रेतीला विस्तार। ऐसी जगहों पर ज़िंदगी बहुत लंबी महसूस होती है, उम्र बस रेंगा करती है। शुरू में मैं बहुत अकेला महसूस करता था। जो किताबें अपने साथ लाया था सब की सब पढ़ डाली थी। मन घबराने लगा तो मुझे लगा कि स्थानीय लोगों से मेलजोल बढ़ाया जाए, पर जल्द ही मैं जान गया कि गांव के संपन्न लोग बाहरी लोगों से मिलना जुलना पसंद नहीं करते थे। आम गरीब लोग तो डरे हुए भीरू किस्म के लोग थे। बरसों पहले समाप्त हो चुकी जमींदारी प्रथा के बावजूद यहाँ के रावले के प्रति आतंक जनित सम्मान आम आदमी की रगों में बस गया था। मुझे रावले के दबंग पुरुषों को देखकर हैरत होती थी कि वे गांव के आम आदमी से मिलने पर अब भी नजराना स्वीकार करते थे। खम्मा घड़ी हुक्म। सरल ग्रामीण दूहरे हो जाते, मगर उनकी गर्दनें अभिमान से अकड़ी रहती। इस गांव के और इसके आसपास की ढाणियों के निवासी बहुत ही पिछड़े हुए थे। उनकी अलग ही दुनिया थी। ऐसा लगता था कि कुछ साधनों जैसे जीपों, ट्रांजिस्टरों के अलावा बाकी की दुनिया से वे पूरी तरह नावाकिफ थे। वे अंधविश्वासी देहाती हर किसी के रौब में जल्दी ही आ जाते थे। बिना किसी प्रयत्न के कोई भी आदमी अपने आप को सरकारी बताकर उन पर अपना प्रभुत्व जमा सकता था। चपरासियों तक को वो खुदा समझते थे। पटवारी तहसीलदार के तो पैर छूते थे। सीमा सुरक्षा बल के अफसरों जवानों से वे दूर भागते थे। वे कुछ पूछताछ करते तो वे झुक झुक कर उनके पैर छूने लगते, मगर कुछ बताने के नाम पर खाली आंखों से ताकते। सीमा सुरक्षा बल के अफसरों को लगता था कि इस कस्बे की कुछ मुसलमान जनजातियों के तार सीमा पार से जुड़े हैं, जो कि बड़े घाघ हैं, जिनसे कुछ भी उगलवाना कठिन है। लेकिन मेरे ख्याल से नब्बे प्रतिशत लोग इस इलाके में ऐसे थे जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी चलाने के कष्टों के मारे ही सिर नहीं उठा पाते थे। तो वे कब सोचते या कर पाते जो स्मगलिंग या जासूसी से जुड़ा हो। अपनी निर्दोषिता के बावजूद सीमा सुरक्षा बल के जवानों का डर उन्हें काट किए रहता था। सीमा सुरक्षा बल की अपनी कठिनाइयाँ और कर्तव्य थे। इस गांव और ढाणियों के कुछ लोगों के खेत भारतीय सीमा से बाहर भी पसरे थे। कुछ जनजातियां दोनों सीमाओं के बीचों बीच न घर की न घाट की स्थिति में बसी थीं। इस गांव में गिनी चुनी ही हवेलियां थीं जो कि पुराने वणिक व्यवसायियों की थीं। इन हवेलियों को घेर कर कच्चे पक्के मकानों वाले मोहल्ले खड़े थे, जिनमें अन्य जातियों के लोग रहते थे। गरीब किसान, चरवाहे तथा जनजातियों के लोग समूहों में कच्ची ढाणियों में रहा करते। तेज हवाएं इनके इन कच्चे झोपड़ों के छप्पर मजाक मजाक में उड़ा ले जाती थीं, मगर इनके रंगीले साफों की बंधान ढीला करने में ये हवाएं अक्षम रहती। मेहनती तो थे ये लोग, पर उनकी मेहनत रेत में से बस रेत ही उगवा सक उगलवा सकती थी। भेड़ों का दूध, ऊन, जीरा, ऊँट का चमड़ा, बाजरे के दो चार बोरी दानों के बदले वे बाड़मेर जाकर ज़रूरत का अन्य सामान खरीद कर लाते। ये सीधे साधे आचार विचार के लोग आपस में एक दूसरे के प्रति ईर्ष्यालु भी हो उठते। अनाज के दाने दाने के लिए खूब खून खराबा कर देते। पानी की बूंद के लिए औरतें बाल खींच खींच कर झगड़ती। प्राकृतिक विपदाओं से निरंतर आक्रांत इनकी संस्कृतियों में अंधविश्वासों ने गहरी जड़ें जमा रखी थी। अंधविश्वास उनके आदिम आवेगों को कभी नियंत्रित तो कभी अनियंत्रित करता था। मैंने फिर आज शाम कालू से उस डाकण के बारे में पूछा था, मगर वह मुंह फुलाकर बैठ गया। उसे स्कूल में क्यों नहीं घुसने देते हो? सरकारी स्कूल सबके लिए होते हैं। डाकणों की औलादों को स्कूल में रखोगे तो बाकी के लोग बच्चे भेजना बंद कर देंगे, वह चिढ़कर बोला। कर दें मेरी बला से, कल से उसका बच्चा स्कूल आएगा। वैसे भी वो औरत है कौन, इसी गांव की है। आप मानते नहीं हो ना साहब जी, तो बताने से क्या फ़ायदा। मैंने बहुत पूछा मगर वह चुप रहा। खाना बनाकर उसने चुपचाप थाली मेरे सामने रख दी। मैं जब खाना खाने लगा तो अनायास ही उसने बोलना शुरू कर दिया। आपने देखी थी उसकी बिल्ली की नाई हरी नीली आंखें? हम्म, मैं खाना चबाता रहा। यहाँ का खाना तीखा है और पानी खारा। छः महीनों में भी मैं इन दोनों की आदत नहीं डाल सका हूँ। ये कालू मेरे स्कूल का चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी कहता है, साहब जी तीखा नहीं खाओगे तो इस भारी पानी को पचाना मुश्किल है, कब्ज हो जाएगी। तीखे खाने की वजह से मेरी नाक और आंखें बहने लगी। उसने बिना ध्यान दिए बदस्तूर बोलना जारी रखा। बहुत पहले जिस साल यहाँ छोटी माता फैली थी, उसी साल जाने कहाँ से चली आई थी साहब ये kurjaan डाकण।
जब आई थी तब सबसे यही कहती थी कि रावले में उसका धनी ठाकुर साहब के यहाँ दो साल का बंधक मजदूर बन के आया था। दो साल बीत गए, लौट के घर नहीं पहुंचा है। रावले में किसी ने घुसने नहीं दिया। ठाकुर साहब ने कहलवा दिया कि उनके तो कोई बंधक मजदूर नहीं है। कोई कहता जासूस था, कोई स्मगलर बताता जिसे बीएसएफ वालों ने मार गिराया। पहले गांव में मंगनियार लोगों की ढाणियों की तरफ अपने गोद के बच्चे के साथ रहने लगी। जड़ी बूटियां देती औरतों को इलाज करती। विश्वास जीत लिया लुगाइयों का, मनमाना पैसा और घर घर जाकर अनाज मांगने लगी तो औरतों ने मना करना शुरू किया। फिर तो जो इसे मना करे उसके घर में बच्चे बीमार पड़ जाएं, मौत हो जाए। मेरी औरत के जब तीसरा बच्चा होने को था तो हम देवता के यहाँ से लड़का होने की भभूत लाए। ये रांड सामने पड़ गई कि तीसरी भी लड़की पैदा हो गई। एक बार तो यहाँ के रावले में ये डाकण ज़बरदस्ती पहुँच गई। छोटे ठाकर साह के घर में पहली औलाद हुई थी। औरतें सूरज पूजने जा ही रही थीं कि जो बालक ने रोना शुरू किया तो सांझ तक चुप ही नहीं हुआ। शरीर मरोड़ने लगा, आंखें फेर ली। पहले तो ठाकुर ने इसे पैसे वैसे देके बच्चे से टोटका हटाने को कहा तो कहने लगी, मेरा टोटका नहीं है, इस रावले के ही बुरे कर्मों की छाया है। फिर तो ठाकर साह ने अपने आदमियों से इसके सिर पे जो सौ जूते लगवाए तो ये डाकण मानी और बच्चे पर से टोटका हटाया। बाद में खड़ी फसल का सारा जीरा काला पड़ने लग गया। जिसके खेत में देखो जीरा काला। फिर बड़ी ठकुरानी सा ने कहा, इसे मारो मत, पता नहीं क्या शराब लगा दे ये करम फूटी औरत, बस गांव के बाहर काट दो। तब से इससे गांव वाले कोई नाता नहीं रखते। ये खारी बावड़ी के पीछे मसान के रास्ते में झोपड़ा डाल के रहने लगी है। सुना अब तो धीरे धीरे इसने कोठरी पक्की करा ली है। कोई कोई इलाज जादू जंतर मंतर कराने वाली नीच रांड लुगाइयाँ चुपके छाने अब भी जाती हैं, उनसे ये मनमाना पैसा लूटती है। गांव के भले लोग कोई उधर नहीं जाते, आप भी दूर ही रहना। और इसका बेटा है ना, आठ एक साल का होगा। कभी कभी दिखता है बाजार में सौदा सुलफ लेता हुआ, बड़ा तेज है, उल्टे जवाब देता है, गालियां बकता है। इसकी माँ को कुछ कह के तो देखो।
मेरी उत्सुकता अपने चरम पर थी। उस दिन स्कूल में चल रहे दाखिलों के चलते हालांकि खाना मैं शाम चार बजे ही खा पाया था। खाना खाकर लेटते ही उस आकर्षक चुड़ैल को लेकर मन में उत्सुकता कुलबुलाने लगी थी। मैं घूमता हुआ खारी बावड़ी की तरफ निकल पड़ा। मैं वहीं जाकर ठिठक गया जहां उस दिन कालू ने मुझे आत्मविस्मृति की अटपटी हालत में पकड़ा था। हैरानी भी हुई कि उस दिन मुझे यह यहीं पैरों के नीचे पसरी पगडंडी क्यों नहीं दिखाई दी जो आज दिखाई दे रही है। लंबी घास के बगल से चुपचाप सरक कर जाती हुई पगडंडी, यहीं कहीं तो आकर वह डायन ओझल हो गई थी। निश्चय ही रात को आई आंधी के कारण यह घास लेट गई है और पगडंडी स्पष्ट दिख पा रही है। मैं उसी पर बढ़ गया। अचानक बढ़ते बढ़ते पैरों के नीचे बिछी भुरभुरी रेत सफ़ेद और ठोस परत में तब्दील होने लगी, जैसे कभी यहाँ नमकीन पानी की झील रही हो। दरारें और लंबा सफ़ेद रहस्यमय विस्तार। यहाँ कहाँ होगा उसका घर? इन हवाओं में या इस सफ़ेद ज़मीन के नीचे या ताड़ के पेड़ों पर अटके चीलों के घोंसलों में? जब मैं घूमा तो पीछे की ओर रेतीले टीले पर एक कच्चा पक्का सा घर दिखा। घर के दरवाजे अधखुले पड़े थे। मैं चलकर वहीं पहुंच गया। अंदर कोठरी में उजाला बस नाम को था। उसकी आकृति खाट पर बैठी दिखाई दी। नमस्ते, मैं कौन है? वह वहीं से गुर्राई। यहाँ क्या लेने आए हो? अंदर आ सकता हूँ? उसने मेरा चेहरा देखा तो आश्वस्त होने की जगह असमंजस में पड़ गई। फिर हल्की सी मुस्कान के साथ बोली, कहाँ बिठलाऊँ माट साहब तुम्हें मैं अब? चिमगादड़ के मेहमान बने हो तो उल्टा ही लटकना होगा, है कि नहीं? मैं हचकचाया। मैंने ध्यान दिया कि वह स्थानीय भाषा नहीं बोलती थी, यह तो उर्दू मिश्रित कोई अलग ही बोली थी। कहाँ है आपका बेटा जिसका दाखिला कराना था? कहकर मैं अंदर चला आया था। वह घर में कब टिकता है? अभी तक भेड़ें चराकर नहीं लौटा? वह एक छोटी कमीज में सिर झुकाए बटन लगाती रही। पाँच मिनट तक कोठरी में सन्नाटा हिचकियाँ लेता रहा। मैं सोच ही रहा था कि यूं ही खड़ा रहूं या चलने की इजाज़त मांग लूं। तभी उसने दांत से धागा तोड़ा और खाट से उठ खड़ी। बैठो माट साहब। मैं बैठ गया। माँ कहकर एक दुबला सा गोरा बच्चा हाथ में बबूल की संटी और एक गुलाबी रंग में रंगा भेड़ का मेमना लिए कोठरी में दाखिल हुआ। ये कौन है? वह सहम गया। अरे नहीं रे, डर मत, ये हेड मास्टर साहब हैं स्कूल के। इन्हीं को ला रही थी तुम कि ये गायब हो गए थे? मैं गायब हो गया था या ये? मैं अचकचा गया। वे दोनों हंसने लगे। चाय नहीं पिलाएगी अम्मा मेहमान को?
भेड़ के दूध की चाय ये पिएंगे? कहकर kurjaan कोठरी के शहतीर से टंगी एक टोकरी में से कपड़े में बड़े संभाल कर रखी चाय की पत्ती निकालने लगी। चाय इतनी भी बुरी नहीं थी। इलायची की सुगंध में भेड़ के दूध की गंध दब सी गई थी। चाय पकड़ा कर kurjaan बाहर चली गई। हम दोनों चुपचाप चाय पीने लगे। मैं बच्चे से पूछने लगा, स्कूल में पढ़ोगे? हाँ। नाम क्या है? जुगनू। कुछ पढ़ना आता है? हाँ, एक से सौ गिनती। अपना नाम लिख लेता हूँ। वह बाहर से अंदर आकर बोली, हाँ, मगर उर्दू में। चाय पी ही लो माट साहब, तो रुखसत हो लो। सांझ ढल गई है तो इस रेगिस्तान में रास्ता मिलना मुश्किल होगा। गोल गोल भटकते यहीं दम तोड़ दोगे इस खारी बावड़ी के फैलाव में। बाहर से वह लंबी रस्सी में पुरे हुए सुखाने को रखे नील गाय के नमकीन मांस के टुकड़े बटोर कर लाई थी। नील गाय का सूखा मांस खाते हो माट साहब? खाते हो तो ले जाओ। नहीं, मैं मांस नहीं खाता। जुगनू, तू भेड़ें संभाल, मैं छोड़ के आऊँ इन्हें बाड़मेर की सड़क के इस पार तक। वह मुझसे पहले ही निकलकर पगडंडी पर चल दी। मैं आगे बढ़कर उसके साथ चलने लगा। कुछ दूर चलकर बेर की झाड़ियों से बनी मेड़ के सामने वह खड़ी हो गई। वो जो पगडंडी देखते हो, वही जो थूर के पेड़ों के बीच से जा रही है। हाँ, बस उसी पर सीधे चले जाना। बीच में एक भैरू जी का थान मिलेगा, वहाँ से उल्टे हाथ पे मुड़ लेना, फिर रेत के धौरे शुरू हो जाएंगे, उन पर चलते चले जाना, आगे तुम्हें बाड़मेर रोड मिलेगी। लेकिन आया तो मैं किसी छोटी पगडंडी वाले रास्ते से था। वहाँ लंबी घास में सांप छिपे रहते हैं, अंधेरा भी घना रहता है, वहाँ भटक जाओगे। यह रास्ता इकहरा है, बस जरा लंबा है। जब बायां हाथ उठाकर रास्ता दिखा रही थी तो मैं कनखियों से उस अनूठे चेहरे को देख रहा था। उसके चेहरे का कटाव स्थानीय ग्रामीणों से भिन्न था, वेशभूषा भी। वह हठात पीछे मुड़ गई। मैं उसे जाते देखता रहा। उसकी चाल में एक गर्व उत्सर्जित हो रहा था और एक शानदार फकीराना उदासीनता। मुझे लगा इस विलक्षण रूप के चलते ही वह दंत कथाओं और अटकलों से घिर गई होगी। मैं भटकता हुआ कमरे पर लौट आया। मेरा कमरा हवेली की पहली मंजिल पर था, जिसकी पीली दीवारों में छोटे छोटे कई आले थे और छत पर सुंदर चित्रकारी की हुई थी। दरवाजों के ऊपर बने रोशनदानों पर रंगीन शीशों की फुलवारी सी बनी थी। सुंदर बारीक काम।
पहली मंजिल पर बने सारे कमरे ऐसे ही विशाल थे, मगर सब के सब खाली। मैंने देखा मेरे साथ ही दो चमगादड़ें कमरे में घुस आई थीं। लगातार हाँफती हुई मेरे चौकोर कमरे के चक्कर लगाने लगी। मैं दरवाज़ा खोलकर रजाई ओढ़कर लेट गया, मगर वो हाँफते हाँफते कमरे से बाहर निकलने के जगह रजाई पर ही फद्द से गिर पड़ी। उस दिन खाने की थाली यूं ही ढकी रह गई, कमरा यूं ही खुला रहा। मैं चमगादड़ों के उड़ने के इंतज़ार में रजाई में मुंह किए ही सो गया। सुबह मेरे जागने से पहले ही कमरे में आकर कालू बड़बड़ाने लगा, मना करता हूँ साहब जी, उस डाकण से दूर रहो, माने नहीं, गए उस तरफ, देखो आज फिर दरवाज़ा खुला है और खुद बेहोश हैं। अरे बाप, कैसा ताप चढ़ा है। हल्की हरारत की वजह से उस दिन मैं स्कूल नहीं गया। kurjaan के बारे में सोचता रहा और अजीबोगरीब सपने देखता रहा। जुगनू का दाखिला स्कूल में मैंने कर लिया था। अध्यापकों के बीच सुगबुगाहट और विद्रोह को मैंने महसूस किया, लेकिन अपरोक्ष रूप से प्रार्थना के समय छात्रों को संबोधित करने के बहाने मैंने अपना संदेश संप्रेषित कर दिया था कि इस विद्यालय में मैं किसी किस्म के जातिवाद, छुआछूत और अंधविश्वास को सहन नहीं करूँगा। जुगनी की कोई तरतीब बार पढ़ाई तो हुई ही नहीं थी, तो आठ वर्ष का होने के बावजूद उसे दूसरी कक्षा में डाला गया, जिसका पाठ्यक्रम भी उसके बस के बाहर था। किसी अध्यापक से उसकी तरफ अतिरिक्त ध्यान देने को कहना व्यर्थ ही था, तो मैंने उसे शाम के समय अपने कमरे पर आकर एक घंटे पढ़ने के लिए कह दिया। जुगनू का बातूनीपन अब उजागर होने लगा था। उसके पास स्थानीय रेगिस्तान को लेकर अद्भुत जानकारियाँ थीं, चाहे वो रेतीले सांपों के नाम हों या रेगिस्तानी लोमड़ियों के व्यवहार की जानकारी हो, लेकिन उसे पढ़ाने में मुझे भी पसीने आ जाते। पढ़ते पढ़ते वह न जाने कौन कौन से कुतूहल उठा देता। शहर कैसे होते हैं, वहाँ कितने लोग रहते हैं। कभी दुखी होकर वह अपनी माँ की बात करता कि गांव के लोग उसकी माँ को डाकण, कुत्ती, रांड और न जाने कितनी गंदी गालियाँ बकते हैं। बारिश हो और शुरू ना हो तो भी उसकी माँ को टोटका करने को कहते हैं, न हो फिर भी है तो उसका ही जादू टोना। कभी कहता वह बड़ा होकर माँ को शहर ले जाएगा, जहाँ उसकी माँ को कोई नहीं जानेगा, ना डाकण कहेगा। कभी जुगनू के पढ़ने ना आने पर मुझे उसके झोपड़े में जाने का बहाना मिल जाता। रेगिस्तान और बेरों की झाड़ियों से घिरा उसका ठिकाना और लोगों की उसके बारे में तरह तरह की भ्रांतियाँ।
उसके इर्द गिर्द एक रोमांचक प्रभामंडल बुनती थी। मैं जुगनू से मुखातिब होकर अप्रत्यक्षतः उससे ही बातें किया करता। इस उजड़े वीरान रेगिस्तान में अकेले रहते डर नहीं लगता? डर क्यों माट साहब, यहाँ शेर चीते नहीं रहते। जुगनू ने उदासीन भाव से कंधे उचका देता। मेरा मतलब जानवरों से नहीं था, रेतीले तूफानों से था। निर्जन में अकेले रहना, मुसीबत पड़े तो कोई सहायता के लिए भी ना आ सके। कहता मैं जुगनू से था, पर देख मैं उसकी माँ को रहा होता था। हमारे लिए यही अच्छा है कि वे लोग मुझे और जुगनू को अकेले छोड़ दें। लेकिन kurjaa के होठों के टाँके टूटते। लेकिन क्या? उस दिन वह चुपचाप सिर मोड़कर खिड़की के बाहर देखने लगी थी। वह शांत रहने का भरसक उपक्रम कर रही थी। उसकी आंखें बाहर जमा हुई थी और भ्रकुटियाँ क्रुद्ध मुद्रा में एक दूसरे के समीप सिमट आई थी। वही पुलिस का दरोगा और बीएसएफ के भूखे बेड़िए, उनका तुमसे क्या लेना? अकेली औरत गोश्त की भुनी हुई नमकीन बोटी से ज़्यादा और क्या होती है? मेरे घरवाले को तो ज़बरदस्ती ही स्मगलर जासूस करा दिया, जबकि वह मरा तो यहीं रावले की बेगारी में है। दारोगा को रपट लिखने को कहा तो वह उल्टा मुझे ही तंग करने लगा। उसने फुफकारते हुए समूची कटुता जवाब में उड़ेल दी। माट साहब, हमारे पुरखे घुमंतु कबीले के थे, कभी इस पार तो कभी उस पार, न हिंदू न मुसलमान। जान की सांसत लगी रहती थी बॉर्डर के आसपास रहने में। तो एक जगह बसने के इरादे से वो रावले आया था। एक हज़ार का करार था, दो साल की बंधक मजूरी का। वो लौटा ही नहीं, न पैसा भेजा। उसका एक साथी भाग आया, उसी ने खबर दी कि उसका कुछ सुराग नहीं है। मैं अपने पीहर में इस पार ही थी, कोसों पैदल चल के जीवसर आई। उसके इंतज़ार में तब से यही हूँ। अपना और बच्चे का पेट पालने को अपने कबीले का हुनर आजमाती रही। वही तो मेरे खून में था, सांप और हड़क्के कुत्ते के कांटे का जहर उतारना, जड़ी बूटी करना, किस्मत बाँचना, बुरे साए उतारना। हम हमारे कबीले की औरतें वैद ओझों के हुनर जानती हैं। जीवसर के गंवारों ने रावले की शय में मुझे डाकण ही बना डाला। आंसू उसके आंखों में खून की तरह उतरे थे, पर वह रोई नहीं, पी गई। उसकी यही बात मुझे विशेष रूप से प्रभावित करती थी।
उसका अपने आप पर अटूट विश्वास था। मेरे इस तरह उसके झोपड़े में पहुंचने पर वह हमेशा शांत और सौम्य रहती, अपने कामों में मसरूफ। किंतु न जाने उसकी किन भंगिमाओं से मैं यह जान गया था कि उसे हल्की सी खुशी होती है मेरे आने की। कभी कभी हमारे बीच अजीब से मूक क्षण आ जाते जब अचानक हमारी आंखें चार हो जाती। ऐसे में उसकी नीली आंखों में हल्की नमी घिर आती और उसकी कनपटी के पास उभरी पतली नीली नस हल्के हल्के सिहरने लगती। ऐसे ही पलों में उसके प्रति मेरा कुतूहल अपनी पराकाष्ठा पर पहुंच जाता। kurjaan, यह नाम पहले कभी नहीं सुना, क्या मायने हैं इसके? kurjaa एक पंछी होता है, मोर जैसा बड़ा, चमकने सुरमई पंख, काली कलंगी, आंख के पास सफ़ेद घेरा। आपने देखा नहीं? इसके गीत नहीं सुने? कहते हैं जाड़े की चांदनी रातों में ये पंछी जन्नत से उतरकर रेगिस्तानी झीलों के किनारे बड़ी तादाद में डेरा डालते हैं। जाड़े भर रहकर फागुन आने पर उड़ जाते हैं। माँ कहती थी कि kurjaan एक ही बार जोड़ा बनाते हैं जिंदगी में, वो जोड़ा टूटे तो अकेले झुंड से अलग यहीं छूट जाते हैं, फिर जन्नत नहीं लौटते, धीरे धीरे गर्म रेत पर जान दे देते हैं। कहते हुए उसके चेहरे पर उदासी का सुरमई रुपहला रंग उभरा तो आंखों के नीले सरोवरों पर धुंध छा गई। जड़ी बूटी के इलाज के अलावा तुम क्या करती हो? जादू टोना? मेरा मतलब बुरी आत्माएं उतारना या अच्छी आत्माएं बुलाना? मेरे इस गुस्ताख सवाल पर वह हिचकी। उसने मेरी आंखों में ताक कर मेरा इरादा भांपना चाहा। जाने क्या भांपा कि आश्वस्त होकर बताने लगी, नहीं, मैंने वह हुनर नहीं सीखा। बहुत पहले किसी के बहुत जिद करने पर मेरी माँ बुलाया करती थी अपने जिस्म में किसी की रूह को। बहुत पैसे लिया करती थी, बल्कि सोना, अंगूठी या बाली, लेकिन उसके बाद महीनों उसका दम निकला रहता, वह पस्त रहती। आवारा रूह उसके जिस्म में बेलौस भटक कर उसे बेदम कर जाती थी। मैंने सीखना चाहा पर उसने मना कर दी। जवान कुंवारी लड़कियों को यह सब नहीं सिखाया जाता था। हमारे कबीले की बूढ़ियाँ ही ये सब किया करती थी। तुम बता रही थी तुम भाग्य भी बाँचती हो। अब यह सब कौन मानता है माट साहब, मेरा देख के बताओ ना। क्या करेंगे जानकर, पता नहीं माँ के दिए वो ताश के पत्ते मैंने कहाँ रख छोड़े हैं, याद नहीं। अम्मा मैं लाऊं? वो वहाँ उस डब्बे में रखे हैं। पढ़ता हुआ जुगनू बीच में उचका और टांड पर रखे एक पुराने टीन के डब्बे में से मैले कुचैले ताश ले आया। देखो ना अम्मा, जुगनू उत्साह में था।
उसने अनमने मन से कुछ बुदबुदा कर तीन ताश निकाले। कुछ रखिए इस पर, सिक्का। मैंने जेब से पचास का नोट निकाल कर उसकी हथेली पर रख दिया। उसने आंखें मूंद ली, फिर हथेली पलकों के पास ले जाकर पत्ते खोले। एक सम्मोहन में डूबकर सपाट स्वर में बोलने लगी, तुम अच्छे हो मगर दिल के कमज़ोर, सोचते बहुत हो, जरा जरा सी बात दिल से लगा बैठते हो। पैसा कमाओगे पर बचेगा नहीं। माँ बाप के प्यारे हो पर उनके गम के बाईस ही बनोगे। जल्दी ही जगह बदलोगे, मतलब है यहाँ से तबादला होने के आसार हैं। पैरों में फेरा है, घूमते रहोगे यहाँ से वहाँ, बहुत बूढ़े होकर नहीं मरोगे। कहो ना जल्दी ही मर जाओगे। नहीं ना जल्दी ना देर में। हाँ, ये तो आम बातें हैं जो कोई भी बता दे। मैंने मजाक बनाया। वह उदास हो गई, फिर धीरे से बोली, एक खास बात भी है। क्या? इश्क मोहब्बत की? उसने इनकार में सिर हिलाया। पलकें उठाकर संजीदगी से बोली, तुम ताजिंदगी कुंवारे रहोगे। अच्छा? मैं हंसी उड़ाने के लहजे में बोला, मत मानो। अच्छा, तुमने कभी अपना भविष्य नहीं देखा? हमसे तो भाग्य का देवता रूठा ही रहता है। दूसरों के भाग बाँचने वाले उसे दूसरों की खातिर इतना नींद से जगाते हैं कि खुद किस्मत बाँचने वाले सदा दुखी रहते हैं। कुछ दिनों बाद ही रेबारियों की बस्ती में आगतीज के मौके पर सामूहिक विवाह की रस्म का एक बड़ा आयोजन होना तय हुआ। ठाकुर साहब और गांव के प्रतिष्ठित लोगों के साथ मेरे नाम का भी बुलावा आया था। मैं हवेली के चौकीदार को जगे रहने की हिदायत देकर रावले में चला आया। वहाँ से ठाकुर साहब और उनके लाभ जमे के साथ मैं भी पहुंचा रेबारियों के मोहल्ले में। ठाकुर साहब का स्वागत रस्म के अनुकूल हुआ। वही उनका खम्मा घड़ी करके नजराना पेश किया जाना, नजराने में चांदी के कुछ सिक्के, पैर छुए जाना, हाथ चूमा जाना, मुझे वितृष्णा हुई। इनके सामंतवादी मिजाज कब बदलेंगे आखिर? तंबू बंधा था और अंधियारे मोहल्ले में गैस के हंडों की रोशनी की गई थी। इन हंडों के जगर मगर प्रकाश में गरीब रेबारियों का अभाव और उस अभाव में बरसों से जी रहे लोगों के चेहरे पर स्थायी तौर पर रहने वाली बेचारगी उभर कर सामने आ रही थी। मैंने महसूस किया उनके इन अभावों और बेचारगी के समक्ष मेरे इर्द गिर्द बैठे तथाकथित प्रतिष्ठित चेहरे भोंडे और हास्यास्पद लग रहे थे।
जल्दी ही पंडाल नए कपड़ों में सज्जित छोटे छोटे दूल्हों से भर गया। उनमें से कई अपने पिता के कंधों पर ऊँघ रहे थे या फिर माँ की गोद में बैठे अंगूठा चूस रहे थे। कुछ थोड़े बड़े थे तो अपनी छोटी तलवारों या कटारों से खेल रहे थे, खिलखिला रहे थे। मेरा मन कहीं आहत हुआ कि मैं एक सरकारी कर्मचारी होते हुए भी इस गैर कानूनी प्रथा में शामिल हुआ हूँ। ठाकुर साहब के बगल में ही बीडीओ और प्रधान बैठे विदेशी मदिरा का आनंद उठा रहे थे। उधर दरोगा और पटवारी रेबारी औरतों पर अश्लील टिप्पणी करके हंस रहे थे। ऊब और उदासी की अपरिचित सी अनुभूति मेरे मन पर घिर आई। नेपथ्य में कहीं बजने वाले ढोल की निरंतर थाप मेरे दिमाग में पीड़ादायक रूप से प्रतिध्वनित हो रही थी। मैंने स्वयं से पूछा, मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? मेरा मन कचोट उठा तो मैंने हठात ठाकुर साहब से पूछ ही लिया, ये तो बाल विवाह है ठाकुर साहब, अब तो। हेड मास्टर साहब, आप तो अपना मुंह बंद करके इनकी मेहमान नवाजी का आनंद लो। ये तो अपनी पुरानी परंपराएं हैं, इन्हें मिटाना मुश्किल है। हमारी तो खुद की शादी थाली में बैठी दो साल की दुल्हन से हुई थी। अब हमारे बच्चे बाहर पढ़ने लगे हैं तो देर से ब्याह करते हैं। पढ़ी लिखी बहुएं आ गई हैं तो उन्हें गांव आना ही कम कर दिया है। रावले हवेलियां तो सूने पड़ गए हैं। ये परंपराएं अब गांव के इन मोहल्लों में ही बची रह गई हैं। इन गरीबों के बहाने हमारी अपनी प्रथाएं और संस्कार बचे हुए हैं। मैं चुप रह गया। तभी शोर उठा और नन्ही नन्ही दुल्हनें थालियों में बाहर लाई गईं। चांदी के अनगढ़ जेवरों से लदी नए घाघरे ओढ़नों में बेहाल रोती ऊँघती। गैस के हंडों की रोशनी में बहुत ही अनोखा दृश्य बन पड़ा था, सामूहिक फेरों का। कहीं दूल्हों के पिता और कहीं दुल्हनों की माएँ उन्हें गोद में लेकर फेरे फिरा रहे थे। सजे संवरे गठरी बने मासूम बच्चे अपने भविष्यों और गृहस्थियों की समस्याओं से बेखबर, नींद में डूबे या निंदा से अध जगे फेरों के साथ घूम रहे थे। औरतें मंगल गीत गा रही थीं। तभी भीड़ बनाकर खड़े बच्चों के एक झुंड पर मेरी नज़र गई, जो शादी में आमंत्रित तो नहीं थे पर तमाशबीन बने खड़े थे। उनसे थोड़ी दूर पर पंडाल के एक खंभे से लगा अकेला झांकता हुआ जुगनू भी खड़ा दिखा। हल्की हल्की ठंड में भी केवल एक बनियान और पजामा पहने वह बाल विवाह का तमाशा देख रहा था। उसकी मासूम आंखें चमक रही थीं। उसके हम उम्र दूल्हों की नई पोशाकें, तलवारें, थालियों में बैठी उनकी नन्ही मुन्नी दुल्हनें। मेरी नज़र विवाह के शोरगुल से हटकर अब जुगनू पर केंद्रित थी। क्या सोचता होगा यह बच्चा? स्कूल मोहल्ले गांव से निष्कासित।
एकाकी शापित बचपन। फिर मेरा ध्यान हटकर उसकी माँ पर जा टिका। दो नीले सरोवरों का नखलिस्तान। मेरे मन में हुक सी उठी। तभी महिलाओं की तरफ से एक शोर गूंजा, अरे या डाकण अठै रांड मर अठासू अठै कई करी है थू। एक बुढ़िया ने चीख कर उस पर अपने हाथ का डंडा फेंका। काकी सा बालक है, शादी की रौनकें देखी तो इधर भाग आया, इसी को लेने आई थी। वह हड़बड़ा गई। कुछ ही पलों के बाद मैंने देखा kurjaa जुगनू का हाथ खींचती हुई वहां से चली जा रही थी। अपमान के दंश से तिलमिलाकर उसने ब्याह का तमाशा देखने की जिद करते नन्हे बच्चे के गाल पर दो चमा तमाचे जड़ दिए थे। ठाकुर साहब और उनके लाभ जमे का खाना तो छुआछूत की वजह से स्वयं ठाकुर साहब के घर से आए बामण ने बनाया था। बाकी लोगों का खाना पीछे कहीं बन रहा था। खाना खाकर मैं जल्दी ही लौट आया और देर रात तक बैठ कुछ ज़रूरी कागजात और फाइलें निपटा रहा था। तभी कालू भागता हुआ आया, साहब जी जल्दी चलो, रेबारियों के ब्याह में डाकण के आने से खाना जहर हो गया, लोग उल्टी दस्त कर रहे हैं, कितने तो बेहोश हैं, कुछ बच्चे तो लग रहा है कि नहीं बचने के साहब जी। मैं भागता हुआ अस्पताल पहुंचा, जो कि लोगों से अटा पड़ा था। डॉक्टर लंबी छुट्टी पर था। ठाकुर साहब के होते हुए पास के कस्बे से दवाइयाँ और डॉक्टर को लाने का प्रबंध न हो सका। इतने हंगामे और खबर भेजे जाने के बावजूद वे गीदड़ की तरह चुपचाप रावले नामक अपनी नांद में दुबके रहे। कहलवा दिया कि जीप में पेट्रोल नहीं है और स्वयं ड्राइवर शादी का खाना खाकर बीमार हो गया है। कुछ दूसरे लोगों ने और मैंने पैसे जमा करके जीप मंगवाई। जब तक पास के कस्बे से डॉक्टर आता, गांव के कंपाउंडर ने कमाल संभाल ली थी। मैंने कालू को भेजकर प्राथमिक चिकित्सा जानने वाले स्काउट छात्रों को बुलवा लिया। स्वयं भागा स्कूल से फर्स्ट एड बॉक्स लाने, जिसे हाल ही में मैंने ज़रूरी दवाओं और सामानों से भरवाया था। रात भर जाग कर भी दो नन्हे दूल्हों और चार साल की एक दुल्हन को और एक बुढ़े को नहीं बचाया जा सका। लोग आहत थे, क्रुद्ध थे। गलती बासी मांस पकाने वालों की थी। निष्क्रियता और गैर जिम्मेदारी दिखाई थी सरकारी तंत्र ने और रावले में रहने वाले गांव के तथाकथित मालिकों ने, जिनके सारा गांव पैर पूजता था। लेकिन गालियां मिली गांव से, निर्वासित डाकण और उसकी औलाद को। अगले दिन जब ठाकुर साहब अपने लाभ जमे के साथ पधारे, मैं अस्पताल में नहीं था। कहते हैं बात फिर उठी थी अपशगुन की और डाकण के गांव में देखे जाने की। गांव के जवान लड़के शायद ऐसे ही किसी मौके और दुष्प्रेरणा की तलाश में थे।
अगले दिन भी लोगों की हालत में सुधार की गति धीमी थी, पर हालात काबू में थे। मैं रात ग्यारह बजे के करीब अस्पताल से लौट रहा था। कालू मेरे साथ था, टॉर्च पकड़े। घनी निस्तब्धता में मोर की आवाज़ ऐसी लग रही थी मानो वह कोई दुख भरा भेद छिपा रहा हो। शादी ब्याह के घरों से उठी उन विकल पुकारों से पीछा छुड़ाना मुश्किल जान पड़ रहा था। देखा साहब डाकण का काम, देखी थोड़े ही गई उसे गांव की खुशी, कहती थी इस गांव में गायब हुआ है उसका घरवाला। चुप रहो, बासी मीट खाने की वजह से हुई मौतों का संबंध तुम किसी औरत के श्राप से कैसे जोड़ सकते हो? उसे नाराजगी है तो रावले से, आम गांव के लोगों से उसका क्या लेना? उसके डाकण होने की बात हो ना हो इन ठाकुरों ने ही फैलाई है, क्योंकि उसका घरवाला रावले में बंधक मजूर था, वहीं से गुम हो गया। जाने जमीन खा गई कि आसमान निगल गया। यानी ठाकुरों ने मियाद पूरी होने पे। नहीं साहब, शुरू से मैं इसे जानता हूँ। जब से औरत ये गांव में आई थी औरतों के दिमाग फिरने लगे थे। रांडे इसके पास बच्चा गिराने की दवा लेने जाने लगी थी। एक दूसरे के बच्चों पर टोने टोटके कराने लगी थी। ताश के पत्तों से भाग बांटने के नाम पे ये ठगनी उन्हें बहकाने लगी थी। अरे बंजारन औरत है, जड़ी बूटी का काम जानती होगी, फिर खाने कमाने के लिए इसे कुछ तो करना ही था ना। पता नहीं साहब, आज तो मौत को इतने पास से देख तो लिया तूने। जब मौत आती है तो ये शरीर ही एक सांस के लिए भी लड़ता है। जब पेट में जहर होता है तब न भैरू जी न बालाजी काम आते हैं, तब किन्हीं चुड़ैलों का जादू टोना भी नहीं काम आता। काम आता है नमक का खारा पानी और पेट की सफाई, इंजेक्शन और ग्लूकोज। मांस के बासी होने की रिपोर्ट तो आज डॉक्टर ने खाना जांचते ही दे दी थी। सुबह से भैरू जी के थान पे कटा भैंसा परातों में खुला पड़ा रहा। शाम को पकाया गया तो जहर तो फैलेगा ही ना। सर्दियों में तो कालू जी मांस कटते ही धीरे धीरे सड़ना शुरू हो जाता है, चाहे सर्दी हो कि बरसात। पता नहीं कालू के दिमाग में मेरी बातें घुसी कि नहीं, पर उसने आगे बहस करना बंद कर दिया था। टॉर्च लेकर वह आगे आगे चलता रहा। अचानक बोला, ठाकुर साहब ने हरी झंडी दे दी थी गांव के छोरों को, डाकण को निकाल बाहर करने की। क्या? किसे? वह चौंका। वो kurjaa डाकण को। फिर से कहो। मैंने उसे कंधों से पकड़कर झकझोर दिया। वह सकपका गया। चलो मेरे साथ। हम दोनों लगभग दौड़ते हुए kurjaa के ठिकाने पर पहुंचे।
चांदनी का फीका आलोक झोपड़े की टूटे के, केवलू की छत में से रिश्ता हुआ चमकीली कटी चिप्पियों की शक्ल में kurjaa के आधे उगड़े भूरे घायल शरीर पर छिटका हुआ था। ऐसा लग रहा था वह किसी मंच पर पड़ी है, अंतिम दृश्य में, और उसे घेर कर प्रकाश डाला गया है। उसके पीछे केवल अंधकार था। हमारी आहटों से सहम कर उसने अपना बायां हाथ आंखों पर रख लिया। अपने फटे कपड़ों को ढकने लगी थी। उसके गालों और गले के पास खरोंचों के गहरे निशान थे। दाईं भौं के पास कट गया था, जहां खून जमकर काला पड़ गया था। तभी मेरे पैरों से कुछ टकराया। अरे, ये जुगनू को क्या हुआ? kurjaa के पैरों के पास जुगनू अचेत पड़ा था। उसकी कनपटी के पास से लहू बह रहा था। कालू यह दृश्य देखकर अवाक था। रोशनी के अनजाने वृत्त में पड़ी kurjaa का राख पुता चेहरा, ठहरी हुई नीली पुतलियां, फटा ओढ़ना, चिथड़ा घाघरा, लगभग फाड़ कर फेंक दी गई कुर्ती के अवशेष, भौं के पास बहता हुआ खून। वह उठ बैठी। हमारे सवालों का कोई उत्तर नहीं था वहाँ। वह खामोश थी। kurjaa की खामोशी और तटस्थता कालू को सेहरा रही थी। शायद अब उसे समझ आ रही थी कि एक निरीह चुड़ैल की विवशता। कालू, उठा इस बच्चे को, अस्पताल चलें। नहीं, अस्पताल नहीं, kurjaa ने मेरा हाथ थाम लिया। बच्चा मर जाएगा। मैं फुसफुसाया और वह मेरा हाथ थामे सिसकने लगी। ये ठीक ही कहती है, अस्पताल जाना ठीक नहीं है माट साहब, वहाँ लोग इसे देखकर और पागल हो जाएंगे। कालू ने बच्चे के घाव साफ करके फर्स्ट एड बॉक्स में से पट्टी निकाल कर बांधी और हवेली जाकर मेरी अलमारी में रखी ब्रांडी ले आया और उसकी छाती की मालिश करने लगा। kurjaa को मैंने अपना दुशाला दे दिया था। वह फिर से वहीं फर्श पर ढह गई। जुगनू अचेतावस्था में कराहता रहा। कालू को मैंने वहीं रुककर बाहर पहरा देने को कह दिया था सुबह होने तक। मेरा वहाँ रुकना ठीक न होता। मैं हवेली में पड़ा रात भर जागता रहा। कुछ समझ नहीं आ रहा था। अनेक संकल्पों और विकल्पों की शरण में जाकर मन कोई हल नहीं ढूंढ पा रहा था। पौ फटते ही मैं वहां जा पहुंचा। कालू बाहर ही बैठा मिला। मैं अंदर गया। जुगनू को होश आ गया था। kurjaa ने गठरी संभाल रखी थी और दुशाला कस के देह पर लपेट लिया था। कहाँ जाने की तैयारी है? मैंने पूछा। कालू भाई जी से कहें हमें पाणेरी के बस स्टैंड तक छोड़ के आए। कहाँ जाओगी बहन? कालू अंदर आ गया। पता नहीं, अब इस गांव में रहना नहीं हो सकेगा। क्यों? कल रात जो कुछ तुम्हारे साथ हुआ है उसकी शिकायत नहीं करेंगे हम सदर थाने जाकर? मैं आवेश में आ गया। कौन सी पुलिस?
कौन सा थाना माट साहब? सब तो रावले का हुक्म बजाते हैं। कल रात मेरे साथ जो हुआ उसकी परवाह नहीं। पहले भी रात को दरवाज़ा खटकाते थे रावले के हाकम, बीएसएफ के जवान, खुद पुलिस के दरोगा। बत्तीस दांतों के बीच जबान की तरह कैसे बची मैं ही जानती हूँ। पर गांव के छोरों ने पहली बार हिम्मत की, भेड़ें भगा दी, मुर्गियों के टपरे में आग लगा दी, मेरे कपड़े फाड़े, बदसलूकी की। मेरी छोड़ो, जुगनू के साथ जो हुआ उसने मेरी सारी हिम्मत तोड़ दी है माट साहब। कितना मारा उसे, टांगों से उठाकर गोल घुमा के ज़मीन पे छोड़ दिया। कहकर वह पीड़ा से सिसक उठी। एक खामोशी में उसकी हल्की सिसकियां गूंजती रहीं। उधर जुगनू की भी कराहटें बढ़ती जा रही थीं। अंततः कालू ही समस्या का हल लेकर हमारे सामने खड़ा था। मेरी समझ से तो आज दिन दिन किसी तरह ये यहीं काटे, रात होते ही मैं और आप चलकर इनको मेरे गांव के खेत पर बने कच्चे घर में छोड़ आए। मेरा गांव यहाँ से बस पंद्रह कोस पर है। मामला निपटने तक ये वहीं रहें, फिर आप जाने या ये जाने। बस पुलिस के झंझट से मुझे दूर रखना साहब जी। बहुत राहत मिली कालू की इस व्यवस्था से, पर मैं जानता था यह स्थायी व्यवस्था नहीं थी। मैंने kurjaa को लेकर उस रात गंभीरता से सोचा। उसके स्थायित्व को लेकर जुगनू को गोद लेने की औपचारिकताओं पर अब वक्त नहीं लगा मुझे निर्णय लेने में। सुबह स्कूल पहुंचते ही मैंने जीवसर से तबादले और लंबी छुट्टी पर जाने की अर्जी डाल दी थी। इसी शाम को ही मैं kurjaa को अपना निर्णय बताकर उसकी भविष्यवाणी को गलत साबित करने की चुनौती देकर उसे चौंकाने वाला था। चले गए वो वे दोनों। शाम पाँच बजे मैं स्कूल से निकलने की तैयारी में ही था, तभी कालू अपना क्लांत चेहरा लिए आ खड़ा हुआ। कहाँ? पता नहीं। झोपड़ी खाली मिली। पाणेरी के बस स्टैंड भी गया, मगर वहाँ नहीं थे। एक जान पहचान वाला मिला, वो बता रहा था कि उसने दोपहर में डाकण को जाते देखा था छोरे के साथ बस में, बाड़मेर की तरफ। ये ताश के पत्ते वहाँ बिखरे पड़े थे। मैंने वो ताश के पत्ते उससे छीन लिए, बेहद पुराने साधारण ताश के पत्ते। मैं उन्हें बेचैनी से पलटने लगा। डायन कहीं की, अपना कहा सच करके चली गई। हताशा और गुस्से में मैं चीख पड़ा। कालू आश्चर्य से मुंह खोले मेरे चेहरे को ताकता रह गया। उसके बाद मैं वहाँ छः महीने और रहा। जैसा कि मैंने पहले ही जिक्र किया था, समय वहाँ बहुत लंबा होता है। वहाँ कोई घंटे नहीं गिनता, न वर्ष। वहाँ मौसम ही नहीं आते।
न बसंत न बहार। मैं जब तक वहाँ रहा एक अनंतता में जीने का पुरजोर यकीन बना रहा। लौटा तो लगा मैं अपना एक जीवन वहाँ छोड़ आया था। कहानी तो यहीं ख़त्म हो गई थी। उसकी इस कहानी की फ़ाइल के पीछे मुझे एक छोटा नोट मिला। स्मृति द्वारा वापस लाकर अतीत की चीज़ों को मोटे तौर पर देखना और बात करना तो आसान है डॉक्टर, पर बारीक कहानी बुनना अतीत की आवारा रूह को अपनी देह पर बुलाने जैसा होता है। मैं बहुत पस्त मगर बहुत मुक्त महसूस कर रहा हूँ, अब सोऊंगा। नींद में ही चला गया था वह दुनिया से। बहुत दिनों तक उसकी अनुपस्थिति मेरे मन में एक, एक उलझी कहानी सी अटकी रही। यदि आपको यह कहानी पसंद आई तो आई हो तो कृपया मेरे चैनल पर विज़िट करें, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।